दोस्तों इस मूवी में हम देखते हैं कि किम नाम के लड़के को स्कूल में सब ही लोग बुली करते रहते हैं और एक दिन उसका जूता स्कूल की जट पर बांध देते हैं ये लड़का काफी डरपोग और शरीफ होता है ये उन्हें कुछ कह नहीं पाता और देवार पर डरते हुए चलता है और अपना जूता निकालने वाला होता है कि वो छट से नीचे गिर जाता है और एक आदमी के उपर गर जाता है असल में ये आदमी एक गैंगस्टर होता है किम की आँखें होस्पीटल में खुलती है और वो थोड़ा अजीब बिहेव करने लगता है वो मेरर के आगे जाता है और उसकी आँखें फटी की फटी रह जाती है असल में जब किम उस गैंगस्टर के उपर गिरा तो गैंगस्टर की आत्मा स्कूल के बच्चे किम के अंदर गुस गई थे और इस समय जिसे हम देख रहे हैं वो किम नहीं बलकी गैंगस्टर है जो किम की बॉड़ी में है कुछ टाइम तो ये गैंगस्टर अपनी पुरानी लाइफ जीने की बहुत कोशिश करता है लेकिन जब ऐसा नहीं हो पाता तो वो किम की लाइफ जीने का डिसाइड करता है अब किम का पूरा बॉड़ी लैंग्वेज और कॉन्फिडेंस बदल चुका था वो अब शरीफ बच्चा नहीं था वो इसकूल जाता है लेकिन उससे कोई बात नहीं करता इवन लंच में भी सब उसके सामने से खड़े होकर चले जाते हैं ये देखकर वो थोड़ा कंफ्यूज होता है वहाँ एक शरीफ लड़का एक ग्रुप के लिए खाना लाता है दूसरी तरफ एक लड़की के खाने में कूल डिंग डाल कर ये लोग उसे बुली करते हैं और फिर उसके कपड़ों पर खाना गिरा देते हैं किम कहता है कि ए बच्चों मुझे शांती से खाना खाने दो ये सुनकर उनके ग्रुप का लड़का उसके पास जाकर उसे धमकाते हुए कहता है लगता है ये सारी मार भूल गया है और उसे थपड़ मारने वाला होता है कि एक टीचर आ जाती है वो उसे स्कूल के बाहर मिलने को कहता है अब किम यानि की गैंग्स्टर स्कूल के बाहर उस लड़के से मिलता है उसने सोचा था कि किम डलके मारे आएगा ही नहीं लेकिन यहां तो हमारे गैंग्स्टर है ये वो कहता है कि तुम्हें पहले की तरह रोज लंच में मेरे लिए खाना लाना होगा और किम को थपड मारने वाला होता है कि उसके गाल पर एक चाटा लगता है वो कुछ सेगेंड के लिए बिलकुल सुन पढ़ जाता है और दोबारा मारने वाला होता है कि एक और थपड उसको पढ़ता है और फिर तो उसके लिए चारो तरफ सन्नाटा ही छा जाता है अब तो ये जैसे भीगी बिल्ली बन जाता है गैंग्स्टर को पता चलता है कि ये लोग किम को काफी परिशान करते थे तो वो एक और लाग और एक और थपड मार कर उसे जमीन पर गिरा देता है उसके दोस्त उसे बचाने आते हैं लेकिन वो उनको भी लगाता है अब हम वाश्रू में देखते हैं कि ये लोग किम के दोस्त को बुली कर रहे होते हैं अंदर से किम आता है और वो सब नीचे गिर जाते हैं किम उसका फोन उठा लेता है और वो लड़का अपना फोन डर के मारे मांग रहा होता है कि एक थपड उसको भी लगता है उस फोन में वो गैंक्स्टर एक वीडियो देखता है जिसमें वो सब लड़के किन को बुली कर रहे हैं और उसका जूता छट पर टांग दिया था वो नीचे गिर गया अब यहाँ पर गैंक्स्टर को ये बात समझ में आ जाती है कि इसी समय किम मेरे उपर गिरा था जिससे मैं इसकी बॉड़ी के अंदर आ गया दोस्तों आप कॉमेंट करके बताईए कि अगर आप किसी के बॉड़ी के अंदर चले जाओ तो क्या करोगे और अभी तक हमारे चैनल मुवी सिंस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले और बेल आइकन को दबाना आप बिलकुल न भूले